हाय दोस्तों, आठ बज चुके हैं। जैसे कि आप सभी को पता है, हर शाम आठ बजे हम Indian army studio चैनल पर लाइव क्लास लेते हैं। आज जैसे कि मैंने कल बोला था, हर संडे हमारा चलते हैं MODEL TEST PAPER। तो आज हम आपको MODEL TEST PAPER कराएंगे, जहां होगा पंद्रह G.K का क्वेश्चन, पंद्रह GENERAL SCIENCE के क्वेश्चन और पंद्रह मैथ होगा और पाँच रीजनिंग होगा। ठीक है, जो भी बच्चे आज भाई चालीस प्लस मारोगे, मान के चलना भाई इस दुनिया में कोई नहीं है जो आपको फौजी बनने से रोक सकता है। हम क्वेश्चन थोड़ा हार्ड रखे हैं, मैथ का क्वेश्चन भी थोड़ा इंक्लूड किया है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम में आने का पूरा चांस है। तो बिल्कुल अगर आप चालीस प्लस मारते हो तो मान के चलना भाई फौज बन गए आप, नाइन्टी परसेंट फौजी बन गए, इसी साल आप बन जाओगे हंड्रेड परसेंट अगर आप इस तरह से प्रिपरेशन करते रहे तो। ठीक है, तो बढ़ते हैं हम आज की सेशन की ओर। पहले हम कराएंगे पंद्रह G.K। ठीक है, तो बढ़ते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो फर्स्ट क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि the headquarter of International High Court of Justice is at, भाई अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय इसकी मुख्यालय कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो हेगे में होगा। ठीक है, ऑप्शन बी होगा इसका राइट आंसर। और एक चीज बोल दो, आज हम ऑप्शन वाइज डिस्कस नहीं करेंगे वरना वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। ठीक है, तो बढ़ते हैं हम दो नंबर क्वेश्चन की ओर। दो नंबर क्वेश्चन पूछा है कि what is full form of W H O, यानी कि हु का पूरा नाम क्या है आपको बताना है। तो हु का पूरा नाम जो होगा वो होगा भाई वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि ऑप्शन ये होगा इसका राइट आंसर। ठीक है, तो बढ़ते हैं हम तीन नंबर क्वेश्चन की ओर। तीन नंबर क्वेश्चन पूछा है the capital of Goa, Goa की राजधानी क्या है आपको बताना है। तो गोवा की राजधानी जो होगा वो पनाजी होगा। ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी होगा इसका राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम चार नंबर क्वेश्चन की ओर। चार नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि निम्न में से कौन सा गलत है आपको बताना है। तो देखो ऑप्शन ए नेशनल फ्लावर जो होता है वो लोटस यानी कि कमल होता है। ठीक है, और नेशनल बर्ड जो होता है वो पीकॉक होता है, मोर होता है, आप सभी को पता है। नेशनल एनिमल यानी कि राष्ट्रीय पशु जो होता है वो टाइगर होता है, रॉयल बंगाल टाइगर, जो कि भाई सुंदरबन में पाया जाता है। और नेशनल एनिमल काउ नहीं है, यानी कि ऑप्शन डी गलत होगा, पर इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर जो होगा ऑप्शन डी होगा। ठीक है, तो बढ़ते हैं हम पांच नंबर क्वेश्चन की ओर। पांच नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि first nuclear reaction of India, Bharat में पहला परमाणु प्रतिक्रिया कहां पर हुआ था आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर जो होगा तारापुर, यानी कि ऑप्शन ये होगा इसका राइट आंसर। ठीक है, तो बढ़ते हैं हम छह नंबर क्वेश्चन की ओर। छह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि निम्न में से कौन सा गलत है आपको बताना है। तो देखो लॉन्गेस्ट डैम जो है वो हीराकुंड है, एकदम राइट है। ठीक है, हाईएस्ट डैम जो है वो बोकारो होगा, मतलब सॉरी भकरा हो, भकरा होगा इसका राइट आंसर, भकरा होगा इसका मतलब ये भी राइट है। और ऑप्शन सी जो है ला, मतलब लार्जेस्ट डेल्टा सुंदरबन है जो कि पश्चिम बंगाल में स्थित है, ये भी राइट है। पर ऑप्शन डी जो है वो गलत होगा। ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक है, तो बढ़ते हैं हम सात नंबर क्वेश्चन की ओर। सात नंबर क्वेश्चन भी वही क्वेश्चन पूछा है। देखो इस तरह का क्वेश्चन हम इंक्लूड इसलिए करते हैं ताकि आपको चारों चीज जानना जरूरी है। अगर आप इनमें से एक एक भी नहीं जानते ना, इसका मतलब आप कंफ्यूज में पड़ जाओगे, ठीक है। इसलिए ये क्वेश्चन बहुत ही हार्ड होता है, ठीक है। तो बढ़ते हम सात नंबर क्वेश्चन की, सात नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा ऑप्शन डी होगा इसका राइट आंसर, और ऑप्शन ए बी सी आप जरूर याद कर लेना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो बढ़ते हम आठ नंबर क्वेश्चन की ओर। आठ नंबर क्वेश्चन पूछा है कि when was the name of All India Radio radio change to by, देखो इस क्वेश्चन का आकाशवाणी मतलब ऑल इंडिया रेडियो से आकाशवाणी कब बना था, इसका नाम कब चेंज हुआ था आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर जो होगा उन्नीस सौ सतानवे में हुआ था, यानी कि ऑप्शन डी होगा इसका राइट आंसर, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नौ नंबर क्वेश्चन की ओर। नौ नंबर क्वेश्चन पूछा है कि मतलब देखो भारत की प्रथम chief justice of high court कौन था, यानी कि भाई उच्च न्यायालय की पहला महिला मुख्य न्यायाधीश कौन था आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा लीला सेठ, यानी कि ऑप्शन डी होगा इसका राइट आंसर। और कोलकाता हाई कोर्ट के बना था पाँच अगस्त उन्नीस सौ इक्यानबे में बना था, 1991 में फाइव फिफ्थ अगस्त बना था, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना। तो बढ़ते हैं हम दस नंबर क्वेश्चन की ओर। दस नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि where is headquarter of election commissioner located, भाई चुनाव आयोग का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो न्यू दिल्ली, दिल्ली में स्थित होगा, यानी कि ऑप्शन सी होगा इसका राइट आंसर, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम ग्यारह नंबर क्वेश्चन की ओर। ग्यारह नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि when does the main function of Independent Day celebrate, भाई स्वतंत्र दिवस का मुख्य मतलब कार्य कहाँ मनाया जाता है आपको बताना है। तो होगा भाई दिल्ली के लाल मतलब रेड फोर्ट के अंदर मनाया जाता है, जहाँ मतलब देखो इंडिपेंडेंट जब हो मतलब स्वतंत्र के टाइम जो हमारे देश की प्रधानमंत्री है वो भाई लाल किला में मतलब सॉरी रेड फोर्ट में आके भाषण देते हैं, आप सभी को पता है, यानी कि दिल्ली होगा इसका राइट आंसर, ठीक है। तो बढ़ते हैं बारह नंबर क्वेश्चन की ओर। बारह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि भाई आंध्र प्रदेश में कौन सा भाषा बोला जाता है आपको बताना है। तो आंध्र प्रदेश में जो होगा वो तेलुगु भाषा बोला जाता है और मलयालम जो होगा वो केरल में बोला जाता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम तेरह नंबर क्वेश्चन की ओर। तेरह नंबर क्वेश्चन पूछा है the largest food crops of India, Bharat के सबसे बड़ी फसल कौन सा है, मतलब खाद्य फसल कौन सा है आपको बताना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर जो होगा भाई ऑप्शन मतलब सॉरी मतलब ऑप्शन बी होगा इसका राइट आंसर, यानी कि भाई सॉरी ऑप्शन ए होगा, यानी कि राइस यानी कि चावल होगा इसका राइट आंसर, ठीक है, ऑप्शन ए होगा इसका राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम चौदह नंबर क्वेश्चन की ओर। चौदह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि the first Indian lady to become Miss World, भाई पहला मिस वर्ल्ड बनने वाले भारतीय महिला कौन था, तो होगा भाई रीता फरिया, यानी कि ऑप्शन ए होगा इसका राइट आंसर, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम पंद्रह नंबर क्वेश्चन की ओर। पंद्रह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि who pesticide over the meeting of Rajya Sabha, आपको बताना है इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन बी वाइस प्रेसिडेंट होगा इसका राइट आंसर, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है, उपराष्ट्रपति होगा इसका राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम GENERAL SCIENCE की ओर, जहां आपका GENERAL SCIENCE में पंद्रह क्वेश्चन पूछा जाएगा Indian army के gd और ट्रेड्समैन के एग्जाम में, जहां तीस मार्क्स मिलेगा आपको, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम सोलह नंबर क्वेश्चन की ओर। सोलह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि mechanical energy can be convert into by.
यांत्रिक ऊर्जा किस ऊर्जा में परिवर्तित हो सकता है आपको बताना है। तो देखो यांत्रिक ऊर्जा जो होगा वो सभी में परिवर्तित हो सकता है, यानी कि भाई ध्वनि ऊर्जा में भी हो सकता है, इलेक्ट्रिक ऊर्जा में भी हो सकता है, हीट ऊर्जा में भी हो सकता है, यानी कि ऑप्शन डी वॉल होगा इसका राइट आंसर। ठीक है, तो बढ़ते हैं हम सत्रह नंबर क्वेश्चन की ओर। सत्रह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि when ice melt its density, जब बर्फ पिघलता है तो उसका घनत्व मतलब सॉरी डेंसिटी यानी कि घनत्व क्या होगा आपको बताना है। देखो घनत्व जो होगा जैसे कि आप सभी को पता है चार डिग्री सेल्सियस में सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, जब बर्फ मतलब बर्फ का टेम्परेचर कितना होता है, जीरो डिग्री होता है, जब वो पिघलता है यानी कि उसका तापमात्रा बढ़ेगा, यानी कि चार डिग्री के करीब आएगा, तो जितना चार डिग्री के करीब आएगा उतना उसका घनत्व बढ़ेगा। ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। और पर आयतन जो होता है वो कम होता है, इसका भी ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं अठारह नंबर क्वेश्चन की ओर। अठारह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which of the following convert heat energy to mechanical energy, यानी कि भाई देखो ऊष्मा ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा में कौन सा यंत्र जो है वो परिवर्तित करता है, तो होगा भाई हीट इंजन होगा इसका राइट आंसर, यानी कि ऑप्शन डी होगा इसका राइट आंसर। और डायनामो जो करता है आप सभी को पता है भाई मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करता है, और मोटर जो होता है उसका उल्टा करता है, यानी कि इलेक्ट्रिक ऊर्जा से मैकेनिकल मतलब ऊर्जा में परिवर्तित करता है। ठीक है, तो बढ़ते हैं हम उन्नीस नंबर क्वेश्चन की ओर। उन्नीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि जी का मैक्सिमम मान कहाँ पर होता है, तो जी का मैक्सिमम मान जो होता है वो पोल पर होता है, यानी जी का अधिकतम मान जो होगा ऑप्शन बी पोल पे होगा, सबसे कम होता है पृथ्वी के सेंटर में। ठीक है, तो बढ़ते हैं बीस नंबर क्वेश्चन की ओर। बीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि weight of a body freely falling, जब स्वतंत्र रूप से कोई वस्तु गिरता है तो उसका मतलब ओजोन क्या होता है उसका आपको बताना है, तो इसका राइट आंसर होगा जीरो होगा। ठीक है, यानी कि ऑप्शन ये होगा इसका राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन की ओर। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन पूछा है कि water in a kettle when put on fire gets hot as a whole due to, भाई देखो कोई मतलब देखो कोई पात्र में पानी गर्म किसके कारण होता है, तो वो होगा भाई कंडक्शन के कारण होता है। ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी होगा इसका राइट आंसर। तो बढ़ते हैं बाईस नंबर क्वेश्चन की ओर। बाईस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि ध्वनि तरंग को मतलब ध्वनि को चलने के लिए किसकी ज़रूरत होती है आपको बताना है। तो ध्वनि को चलने के लिए जी डैश की आवश्यकता होती है, वो होगा भाई एक माध्यम की ज़रूरत है, यानी कि ऑप्शन बी एक मीडियम की ज़रूरत है। और निर्वात यानी वैक्यूम में जो है वो ध्वनि नहीं चल सकता। ठीक है, इसका भी ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम तेईस नंबर क्वेश्चन की ओर। तेईस नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है, जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम जाता है साउंड, देखो उसका राइट आंसर देना है। जो वेव यानी कि वेव जो एक तरंग जो होगा एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो उसका क्या जो है वो परिवर्तित नहीं होता है। ठीक है, इसका राइट आंसर जो होगा फ्रीक्वेंसी जो होगा वो परिवर्तित नहीं होता है। ठीक है, और बाकी ए बी डी जो होगा ये परिवर्तित होगा। ठीक है, तो बढ़ते हैं हम चौबीस नंबर क्वेश्चन की ओर। चौबीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि if image of a object is, देखो मतलब देखो जब रियल होता है और इन्वर्टेड मतलब जो होता है ना, जब एक छवि वास्तव होती है और उल्टा होता है तो उसमें कौन सा लेंस होता है, तो होगा भाई कॉन्वेक्स यानी कि उत्तल लेंस होगा इसका राइट आंसर, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम 25 नंबर क्वेश्चन की ओर। 25 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि दूर दृष्टि दोष को ठीक करने के लिए कौन सा लेंस यूज किया जाता है, आपको बताना है। देखो दूर दृष्टि दोष को ठीक करने के लिए जो होगा ऑप्शन सी यानी कि कॉन्वेक्स लेंस यूज किया जाता है, जिसे हिंदी में उत्तल लेंस कहा जाता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम 26 नंबर क्वेश्चन की ओर। 26 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which ray affected by magnetic field, भाई चुंबकीय क्षेत्र में कौन सा रे जो है वो मतलब इफेक्ट करता है, ठीक है। उसका होगा अल्फा और बीटा रे को जो होगा वो चुंबकीय क्षेत्र में अफेक्ट करता है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है, इफेक्ट करता है, इसका भी ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम 27 नंबर क्वेश्चन की ओर। 27 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि टाइफाइड किसके कारण होता है, आपको बताना है। तो टाइफाइड जो होगा वो बैक्टीरिया जनित रोग होगा, यानी कि जीवाणु जनित रोग होता है, ठीक है। और पोलियो जो होता है वो वायरस जनित रोग होता है, इसका भी ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन की ओर। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन पूछा है, देखो बादल किसके कारण हवा में तैरता है, आपको बताना है। तो बादल जो होगा वो हवा से भी कम घनत्व होता है, यानी कि लो डेंसिटी के कारण जो होगा बादल आसमान में तैरता है, यानी कि ऑप्शन सी होगा इसका राइट आंसर। तो बढ़ते हैं उनतीस नंबर क्वेश्चन की ओर। उनतीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि मेजरमेंट ऑफ फ्रीक्वेंसी इज, भाई फ्रीक्वेंसी का माप किससे होता है आपको बताना है। तो फ्रीक्वेंसी का माप जो होगा वो हर्ट्ज, यानी कि ऑप्शन डी जो हर्ट्ज से मापा जाता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं तीस नंबर क्वेश्चन की ओर। तीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि एक आर्मस्ट्रॉन्ग कितने के बराबर होता है, कितने मीटर के बराबर होता है। तो एक आर्मस्ट्रॉन्ग जो होगा वो ten to the power minus ten metre के बराबर होता है, ठीक है। इसी के साथ हमारा जी के मतलब GENERAL SCIENCE का पार्ट भी खत्म हो गया। अब बढ़ेंगे हम मैथ की ओर। मैथ में आपका पंद्रह क्वेश्चन रहेगा, जहां आपको तीस मार्क्स मिलेगा भाई। और जो भी भाई चालीस प्लस मार रहे हो ना, मान के चलना आप फौजी नाइन्टी परसेंट बन गए हो, कोई नहीं होगा। अगर आप इसी तरह पढ़ते रहे एग्जाम तक तो इस दुनिया में कोई नहीं होगा जो आपको फौजी बनने से रोक सकेगा। बस आपको चालीस प्लस आपको मारना ही पड़ेगा, ठीक है। और मैथ का मैं शॉर्ट ट्रिक भी सिखाऊंगा, आप जरूर उसको फॉलो करना, बहुत ही अच्छा मैं ट्रिक सिखाऊंगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं मैथ की फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो मैथ की फर्स्ट क्वेश्चन यानी कि इकतीस नंबर क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है, आप सभी को अच्छे से पढ़ के जरूर आंसर देना है, ठीक है। देखो एक बहुभुज जो है उसका आठ भुजा है, तो उसका जो होगा अंदर के अंदर दो अंदर के साइड का जो होगा वो डिग्री कितना होगा, दो कोनों का डिग्री कितना होगा आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा भाई एक सौ पैंतीस, यानी कि ऑप्शन बी होगा इसका राइट आंसर। देखो इस चीज़ का मैं फॉर्मूला एक बार ज़रूर बोल देता हूँ। देखो इंटरनल एंगल का पॉलीगोनल का जो फॉर्मूला होता है वो two N minus four into ninety degree by N होता है, ठीक है। एन का मान कितना होगा, आठ होगा, क्योंकि आठ भुजा है, ठीक है। तो दो इंटू आठ minus four into ninety by आठ, इसका मान कितना आएगा, तो आएगा एक सौ पैंतीस, यानी कि ऑप्शन बी होगा इसका राइट आंसर। तो बढ़ते हैं बत्तीस नंबर क्वेश्चन की ओर। बत्तीस नंबर क्वेश्चन पूछा है, एक कार जो है दो घंटे के लिए चढ़ा 60 किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से और एक घंटा चला 40 किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से तो उसका एवरेज स्पीड यानी कि औसत गति कितना होगा आपको बताना है। देखो औसत गति का जो फॉर्मूला होगा वो टोटल डिस्टेंस यानी कि भाई कितनी दूर गया टोटल और टोटल टाइम आपको मतलब टोटल डिस्टेंस से टोटल टाइम को आपको डिवाइडेड कर देना है, ठीक है। तो टोटल डिस्टेंस यानी कि कितना दूर गया, तो एक दो बार मतलब दो घंटे के लिए चला साठ किलोमीटर, मतलब साठ किलोमीटर पर आवर गया था, ठीक है। तो दो घंटे में कितना जाएगा, दो इंटू एक सौ साठ और प्लस एक घंटे के लिए चला चालीस किलोमीटर पर आवर के हिसाब से, तो बाई हम कितना करेंगे दो प्लस वन, क्योंकि दो घंटा पहले चला उसके बाद चला एक घंटा, ठीक है। तो ऊपर कितना आ जाएगा एक सौ बीस प्लस चालीस बाई तीन is equal to एक सौ साठ बाई थ्री होगा, तो कितना आ जाएगा ऑप्शन बी यानी कि तिरपन point three three kilometre per hour होगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी होगा इसका राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम तैंतीस नंबर क्वेश्चन की ओर। तैंतीस नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि एक ट्रेन देखो मतलब पचहत्तर किलोमीटर पर आवर के हिसाब से चलता है तो उसको 45 मिनट में कितना डिस्टेंस जाएगा, ठीक है। मतलब पचहत्तर किलोमीटर एक घंटा में पचहत्तर किलोमीटर जाता है तो 45 मिनट में कितना जाएगा, आप इसको आसानी से निकाल सकते हो। देखो डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, distance is equal to time into speed, ठीक है। तो डिस्टेंस यहाँ मीटर मतलब मिनट में दे रखा है, तो इसको आप उनको क्या करना है घंटे में परिवर्तित करना है। तो 45 मिनट कितने घंटा होगा, 45 बाई साठ होगा और इंटू हम पचहत्तर कर देंगे क्योंकि पचहत्तर किलोमीटर पर आवर के हिसाब से चलता है। तो हम इसको अगर आप करोगे तो इसका इक्वेशन जो आ जाएगा छप्पन पॉइंट टू फाइव, यानी कि ऑप्शन ये होगा इसका राइट आंसर, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम चौबीस चौंतीस नंबर क्वेश्चन की। चौंतीस नंबर क्वेश्चन इजी सा क्वेश्चन पूछा है कि what is the square root of three six nine six six four, इसका वर्गमूल क्या होगा आपको बताना है। तो वर्गमूल जो होगा आप करके देख लेना, मैथ वाले सर ने बहुत अच्छे से सिखा दिया है, आप जरूर दस बजे क्लास जो है उसको फॉलो करो। तो देखो वर्गमूल जो होगा वो छः सौ आठ होगा, छः सौ आठ को आप छः सौ आठ से गुना करोगे तो कितना आ जाएगा जो है ना वो आ जाएगा, मतलब three six nine six six four इसका आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन ये होगा इसका राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि पैंतीस नंबर क्वेश्चन की ओर। पैंतीस नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन दिया है, ये क्वेश्चन आपको दिया है, बस आपको एक्स का मान निकालना है, ठीक है। Three is to seven is equal to thirty nine is to x है, तो एक्स का मान कितना आएगा, देखो तीन बाई सात होगा is equal to thirty nine by x होगा, तो ये इसको एक्स को हम इस तरफ रखेंगे तो इसका मान तो आसानी से निकल के आ जाएगा भाई, एक्स का मान कितना हो जाएगा, पैंतीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा ऑप्शन सी यानी कि नाइन्टी वन आ जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी होगा इसका राइट आंसर। बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि छत्तीस नंबर क्वेश्चन की ओर। छत्तीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि टेन पैंतालीस डिग्री का मान कितना होता है, तो टेन पैंतालीस डिग्री का मान जो होता है वो एक होता है, ठीक है, ऑप्शन ये होगा इसका राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि सैंतीस नंबर क्वेश्चन की ओर। सैंतीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि देखो क्वेश्चन ये पूछा है कि 180 डिग्री दे रखा है आपको, रेडियस में कितना होगा आपको पूछा है। तो 180 डिग्री है तो रेडियन में कितना होगा, तो रेडियन में जो होगा देखो रे, डिग्री से रेडियन को कन्वर्ट करने के लिए एक फॉर्मूला होता है पाई बाई 180। मतलब कोई भी अगर आपको डिग्री दे तो उसको आप एक सौ पाई बाई 180 से गुना कर दोगे तो उसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो 180 इंटू पाई बाई 180, तो 180 180 कट जाएगा, यानी कि सिर्फ हमारा पाई रहेगा, यानी कि ऑप्शन डी होगा इसका राइट आंसर, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि 38 नंबर क्वेश्चन की ओर। 38 नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है, कोई एच सी एफ निकालना है, ठीक है। देखो जो दे रखा है 144, 180, 192 का आपको एच सी एफ निकालना है। तो इसका एच सी एफ जो होगा पहले दो, दो से जाएगा, उसके बाद भी दो से जाएगा, उसके बाद तीन से जाएगा, तो कितना आ जाएगा। देखो एच सी एफ जो होता है जो वो सिर्फ हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है, ठीक है। अगर आप सिर्फ इस तरह का जोड़ोगे तो थ्री इंटू मतलब three into two into two कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन जो होगा ऑप, मतलब बारह ऑप्शन सी राइट होगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि 39 नंबर क्वेश्चन की ओर। 39 नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि x cube minus eight y cube का कितना आएगा। तो देखो x cube minus two y तर होल क्यूब मतलब कितना होगा, देखो टू वाई तर होल क्यूब होता है, दो के अगर आप तीन बार दो से मल्टीप्लाई करोगे तो आठ आ जाएगा, ठीक है। तो x cube minus y cube आ गया, यानी कि a cube minus b cube का फॉर्मूला अगर आप निकाल दोगे तो इसका आ जाएगा, ठीक है। A cube minus b cube का दो फॉर्मूला होता है, अगर आपको ऑप्शन वाइज चेक करना है तो देखो एक्स क्यूब मतलब a cube minus b cube का एक फॉर्मूला होता है a minus b into a square minus a square plus a b plus b square होता है एक फॉर्मूला, ठीक है। तो ए के जगह पे आप एक्स रख दोगे और मतलब बी की जगह पे अगर आप टू वाई रख दोगे तो हो जाएगा। तो इसका आंसर आ जाएगा भाई x minus two y into भाई मतलब x square plus two x y plus four y square, यानी कि ऑप्शन ए होगा इसका राइट आंसर, ठीक है। इसका ध्यान रख लेना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो इस तरह का एक क्वेश्चन आपको पक्का पूछा जाएगा। क्वेश्चन ये पूछा है कि जीरो से लेके बीस के बीच कितना मतलब जो है प्राइम नंबर है आपको पूछ बताना है। तो जीरो से लेके बीस के बीच जो होगा वो आठ प्राइम नंबर है। देखो दो होता है, तीन होता है, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह और उन्नीस जो होता है वो प्राइम नंबर होता है, यानी कि आठ टोटल, जीरो से लेके बीस के बीच आठ टोटल प्राइम नंबर होता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन की ओर। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन पूछा है कि देखो चतुर्भुज को, चतुर्भुज की अगर आप सारी एंगल यानी कि कोण को जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा। देखो इसका मैं एक कोई नहीं आपको सिखाया होगा, मैं जो बोल रहा हूँ ध्यान से सुन लेना। देखो चतुर्भुज का जो होता है उसका टोटल जो आपका अंदर का अगर आप एंगल को जोड़ोगे ना, कोण को जोड़ोगे तो 360 डिग्री आएगा, ठीक है। अगर चार बाहु होगा तो कितना आएगा, 360 होगा, ठीक है। तीन बाहु आएगा तो 180 होता है, ठीक है। और पाँच आता है तो 540 होता है, छः आता है तो 720 होता है, ठीक है। अगर आपको सात आएगा तो 900 डिग्री होगा, ठीक है। इसका ध्यान रख लेना है, बहुत ही अच्छा चीज़ था।
मैंने आपको दिखा दिया, आप ज़रूर इसको याद कर लेना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, अगर आपको हार्ड भी देता है ना तब भी आप इजीली निकाल सकते हो, ठीक है। बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि 40 मतलब 2 नंबर क्वेश्चन की और 42 नंबर क्वेश्चन बहुत ही ईजी सा क्वेश्चन पूछा है कि compound interest of 10% 100 for 2 year will be. देखो 2 साल के लिए 100 रुपये का 10% के हिसाब से चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा आपको बताना है। तो सिर्फ ब्याज पूछा है, ठीक है। चक्रवृद्धि के अंदर वो फॉर्मूला से जो हम निकालते हैं ना, P into one plus R by hundred to the power T, उससे सिर्फ वो जो निकालते हैं ना आपका असली पैसा प्लस आपका ब्याज जो है ना वो टोटल मिला के आता है, ठीक है। अगर आप उस टोटल पैसे से अपना सिर्फ ब्याज मतलब अपना असली पैसा निकाल दोगे तो क्या बच जाएगा, आपका सिर्फ ब्याज बच जाएगा, ठीक है। तो P into one plus R by hundred to the power N इस फॉर्मूले पे निकालेंगे। P का मान कितना है 100 और R का मान कितना है 10 और T का मान कितना है 2। तो इसको अगर आप सिंपली मल्टीप्लाई कर दोगे तो एक सौ मतलब एक सौ इक्कीस आ जाएगा। तो 121 से अगर आप अपना असली पैसा कितना था 100 रुपये था, अगर 121 से आप 100 रुपये निकाल दोगे तो कितना आ जाएगा, 21 रुपये आ जाएगा, ठीक है। यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा इसका राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम 43 नंबर क्वेश्चन की। 43 नंबर क्वेश्चन बहुत ही इजी सा क्वेश्चन पूछा है कि which of the smallest natural number, सबसे छोटा प्राकृतिक संख्या कौन सा है। बहुत सारे बच्चे इसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं। तो सबसे छोटा प्राकृतिक संख्या जो होगा वो 1 होगा, 0 नहीं होगा मेरे भाई, ठीक है। 0 जो बच्चे करते हैं उसका राइट आंसर नहीं होगा, 1 होगा, यानी कि ऑप्शन बी होगा इसका राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि 44 नंबर क्वेश्चन की ओर। 44 नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है, the formula of find total surface area of a right मतलब राइट सर्कुलर कोन। देखो इसका सीधा सा डायरेक्टली आपको फॉर्मूला पूछ लिया तो इसका फॉर्मूला जो होगा ऑप्शन बी यानी कि pi R into R plus L होगा, यानी कि ऑप्शन बी होगा इसका राइट आंसर, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि मैथ की लास्ट क्वेश्चन की ओर। बहुत ही अच्छा, इसको हम ठीक से समझाएंगे आपको, आपका एक भी क्वेश्चन डाउट नहीं रहेगा इस तरह से एक भी क्वेश्चन, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि 45 नंबर क्वेश्चन की ओर। 45 नंबर क्वेश्चन क्या पूछा है अपन जरा ध्यान से समझेंगे, ठीक है। क्वेश्चन ये पूछा है कि ए और बी एक काम को 6 दिन में कर सकता है, ठीक है, और बी अकेला वो काम को 15 दिन में कर सकता है, ठीक है। तो ये अकेला कितना दिन में करेगा, एकदम इजी से हम इजी से हम बताएंगे, उस तरह से आपको कोई नहीं बताया होगा, ठीक है। देखो ए प्लस बी जो होता है वो कितने दिन में करता है, 6 दिन में, ठीक है। बी अकेला 15 दिन में करता है, तो ये अकेला कितने दिन में करेगा। इस तरह से मैथ को आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। टोटल दोनों मिल मतलब एक अकेला कितने दिन में करेगा, एक अकेला 6 दिन में करेगा, बी जो मतलब बी जो है वो अकेला 15 दिन में करेगा, ठीक है। तो बी का मान कितना होगा 15। तो आप सिंपली क्या जो मैं बोल रहा हूँ बस उसको फॉलो कर लेना। बी का मान होगा 15 इंटू छः कर देना बस, मतलब बी अकेला और जो मतलब दोनों मतलब पहले आपको अकेला इंटू दोनों मिलके जो करता है, जो दोनों मिलके कितने दिन में करता है, 6 दिन में, तो अकेला करता है 15 और मतलब दोनों मिलकर 6 दिनों में, यानी कि 15 इंटू छः, उसको बस नीचे 15 माइनस सिक्स कर देना है, ठीक है। यानी कि मतलब अकेला माइनस दोनों मिलके जितने दिन में करता है, तो बस आप इसको कैलकुलेशन कर दोगे तो आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन को 15 इंटू साठ बाई नाइन होगा, ठीक है। तो इसका आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो कितना आ जाएगा, दस हो जाएगा इसका राइट आंसर, यानी कि ऑप्शन ये हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है। इसी के साथ हमारा मैथ का खत्म होता है। अब बढ़ेंगे हम लॉजिकल रीजनिंग की तरफ। लॉजिकल रीजनिंग में आपका पाँच क्वेश्चन पूछा जाएगा। मैं जिस हिसाब से छः टाइप बोलता हूँ आपको भाई छः टाइप में से पाँच न, पाँच टाइप आ जाएगा पक्का, और आपका दस नंबर कन्फर्म हो जाएगा, ठीक है। और आपका जो मैं एक बोल रहा हूँ रीजनिंग में पक्का आ जाएगा, आप देख लेना भाई। आपका जो है ना मतलब कौन किसका क्या होता है, ये आपका मतलब फादर है, बी आपका मतलब सिस्टर है, तो उस हिसाब से जो एक आता है ना लॉजिकल रीजनिंग, तो उसका एक पक्का आपको पूछ लिया जाएगा, इस बार आपका एग्जाम में आएगा ही आएगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम लॉजिकल रीजनिंग का फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि देखो सिक्सटी सिक्स यानी कि छियासठ छप्पन फोर्टी एट, आप इसके बाद क्या आएगा आपको ये पूछा है, ठीक है। उसके बाद अड़तीस, उसके बाद छत्तीस दिया, ठीक है। तो इसको समझो, देखो पहले अगर आप मतलब सिक्सटी सिक्स से माइनस टेन करोगे तो कितना आ जाएगा फिफ्टी सिक्स, उससे अगर आप माइनस छः करोगे तो कितना आ जाएगा फोर्टी एट। तो कितना हुआ, पहले हमने दस माइनस किया, तो उसके बाद आठ किया, उसके बाद छः करेंगे, ठीक है। छः किया तो इतना आ गया, तो उसके बाद अगर आप चार करोगे तो कितना आ जाता है, देखो पहले हम दस किया तो दस किया तो छप्पन आ गया, उसके बाद हमने आठ किया तो कितना आ गया फोर्टी एट, आठ के बाद हम क्या करेंगे फोर्टी एट से छः निकालेंगे तो कितना आ जाएगा फोर्टी टू, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा आप हमारा राइट आंसर। तो ऑप्शन सी से हमारा उसके बाद चार निकालेंगे तो कितना आएगा अड़तीस, जैसे कि आप देख सकते हो। उसके बाद दो निकालोगे तो छत्तीस, जैसे कि हमारा एकदम राइट हो गया है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन की ओर। सेवन नंबर क्वेश्चन पूछा है कि January is to November is to मतलब संडे इज टू क्या होगा आपको बताना। देखो जनवरी से अगर आप एक निकाल दोगे तो क्या आएगा, जनवरी से पहले आता है दिसंबर, ठीक है। दिसंबर का आप निकाल दोगे तो उसके बाद दिया है यानी कि नवंबर दिया है, ठीक है। उस तरह से आप अगर संडे है तो संडे से पहले कौन आता है, सैटरडे यानी कि शनिवार आता है, तो शनिवार को आप बाद दोगे तो उसके पहले दिन कौन आता है भाई, फ्राइडे यानी कि शुक्रवार आता है, यानी कि ऑप्शन सी शुक्रवार हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक क्वेश्चन पूछा है कि देखो ये कोड को अगर आप इस फॉर्म में लिख सकते हो और ये कोड को आप इस फॉर्म में लिख सकते हो तो इस कोड का फॉर्म, फॉर्म जो होगा वो क्या होगा आपको बताना है। देखो इस तरह से क्वेश्चन से जैसे कि मैंने लिख रखा है, आप बस इस तरह से फॉलो करना है। पहले आपको क्या कर देना है, पहले जो दिया है उसके नीचे नीचे उसका जो कोड दिया है उसको लिख देना है, ठीक है। यानी कि ओ का कितना आ गया, ओ का कोड है सी, आर का कोड है बी, ठीक है, जी का कोड है डी, ए का कोड है डब्ल्यू, इस तरह से लिख देना है और बाकी सारा लिख देना है। उसके बाद देखो एस का कोड है कितना, आप अपन को खोजना है कि एस का कोड क्या है, तो एस का कोड है जे, उसके बाद ई का कोड क्या है, ई का कोड आप देख सकते हो एफ होगा, पी का कोड क्या है एक्स होगा, उसके बाद ए का कोड जो है डब्ल्यू होगा, आर का कोड बी होगा। तो इस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना, बस ऑप्शन सी इस तरह से आपको ठीक कर देना है, ठीक है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमने पूरा नहीं लिखा, मैं आपको बोल देता हूँ। देखो ये आपको टर्म दिया है, ठीक है। इस टर्म को आप, आपको क्या करना है, इस टर्म को जो है और देखो इस टर्म को आपको पहले ठीक करना है, इस लेटर को, उसके बाद क्या आता है आपको बताना है, ठीक है। अगर आप इस लेटर को ठीक करोगे ना तो क्या आएगा, देखो अगर आपको ना इस तरह एक थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन है ये, मैं भी मानता हूँ, क्योंकि इस तरह से क्वेश्चन ना आने का बहुत कम चांस है, फिर भी हार्ड क्वेश्चन हो सकता है, इसलिए हमने इंक्लूड किया। देखो इसको क्या लिखा जा सकता है, तो इसको लिखा जा सकता है B R I N G A L. इसका मतलब क्या होता है, बैंगन होता है, ठीक है। इसका मतलब होता है बैंगन। तो बैंगन एक क्या है, वेजिटेबल, यानी कि भाई एक जो होगा सब्जी होगा, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन तो आपका पक्का आ जाएगा, आप बेफिक्र रहो, इस तरह से क्वेश्चन आपको एक जरूर मिलेगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पचास वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन ये पूछा है कि देखो एक आदमी जो है वो साउथ यानी कि दक्षिण की ओर मुँह किया था और उसने भाई anti clockwise, anti clockwise एक सौ पैंतीस डिग्री टान लिया, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज। उसके बाद उसने 180 डिग्री जो है वो क्लॉकवाइज घूम गया। तो वो अब किस डायरेक्शन में है, कि मतलब कौन से दिशा की ओर मुंह किया है आपको बताना है। देखो इस तरह से क्वेश्चन आपको बस इस तरह से एक प्लस चिन्ह लिख देना है। आपके बाईं ओर होगा डब्लू यानी कि वेस्ट, नीचे ओर होगा साउथ यानी कि दक्षिण, ऊपर की ओर होगा नॉर्थ और मतलब दाईं ओर होगा भाई ईस्ट, ठीक है। तो पहले उसने क्या किया, उसने क्या आपको जैसे कि बोला, उसने भाई साउथ की ओर फेस किया था और एंटी क्लॉकवाइज साउथ की ओर फेस किया, एंटी क्लॉकवाइज कितना हो गया, क्लॉकवाइज इस तरफ होता है, एंटी क्लॉकवाइज इस तरफ होता है। तो एंटी क्लॉकवाइज पहले 135 डिग्री गया ऊपर की ओर, ठीक है। तो उसके बाद उसने क्या किया, 180 डिग्री घूम गया। तो इसको अगर आप यहाँ से सीधा रेखा निकालोगे ना तो ये होता है 180 डिग्री, जैसे कि आपको पता है। तो इधर से अगर आप क्लॉकवाइज घुमाओगे, इस बिंदु पे लेके आओगे तो कितना आ जाएगा, 180 डिग्री आ जाएगा। तो अब वो किस तरफ मुँह किया है, वेस्ट और साउथ की ओर, ठीक है, यानी कि साउथ ईस्ट की ओर, सॉरी साउथ साउथ वेस्ट की ओर मुंह किया है, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा इसका राइट आंसर, दक्षिण पश्चिम की ओर मुंह किया हुआ है, ठीक है। और हम आपको सारा पीडीएफ के तौर पे भी सेंड कर देते हैं, जो बच्चे पेमेंट दे के लेते हैं, ठीक है। पचास रुपये बस फीस लगता है, हम आपको मैथ का भी पूरा पीडीएफ देता है, जीके GENERAL SCIENCE सब कुछ का पीडीएफ देते हैं। तो अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो भाई नीचे दिए फ़ोन नंबर पर बस फ़ोन पे, गूगल पे या पेटीएम के जरिए आप पचास रुपये पेमेंट कर देना, और इसी नंबर पर मेरा व्हाट्सअप अकाउंट है, बस आप सेंड कर देना, मतलब व्हाट्सअप पे स्क्रीनशॉट, पेमेंट का स्क्रीनशॉट सेंड कर देना कि सर हमने स्क्रीनशॉट सेंड कर दिया। जिस दिन आप स्क्रीनशॉट सेंड कर दोगे उस दिन आपको पीडीएफ मिल जाएगा। पीडीएफ में बहुत कुछ होगा भाई, आपका ज़िंदगी बना देगा। मान के चलना पीडीएफ में जो दूंगा मैं 45 के ऊपर कॉमन 100% आ जाएगा, आप देख लेना मेरे भाई। सिर्फ पचास रुपये लगता है, बहुत सारे दूसरे लोग आपसे बहुत पैसा लेते होंगे, पर हम कम लेते हैं क्योंकि हम आपके लिए सोचते हैं, हमारे मुनाफे के लिए नहीं सोचते भाई। पचास रुपये से मेरा भी कुछ नहीं होगा, उल्टा मैंने अठारह हज़ार रुपये दे के ये पीडीएफ खरीदा है। तो आप बेफिक्र रहो भाई, आप अगर लेते हो इसको पचास रुपये दे के तो मान के चलना भाई पैंतालीस प्लस कॉमन आ जाएगा और आप फौजी भी बन जाओगे, ठीक है। तो बस आपको मिल जाएगा भाई जीके GENERAL SCIENCE 2012 से लेकर 2020 तक Original question paper, बहुत सारा चीज़ मिल जाएगा।
सब कुछ मिल जाएगा बस पचास रुपये में। और टाइम टू टाइम हम आपको पढ़ाते भी रहेंगे व्हाट्सएप ग्रुप में, और क्वेश्चन भी आता रहेगा व्हाट्सएप ग्रुप में। जो बच्चे जुड़े हैं उनके भाई इस महीने के आखिर, मतलब इस महीने के आखिर हो गया तो मतलब फर्स्ट तारीख से हम शुरू कर देंगे आपका बैच। तो बिल्कुल जो बच्चे ने पेमेंट नहीं किया अभी तक तो पेमेंट जल्दी से पचास रुपये कर देना। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, और अगर आप हमसे हर रोज़ पढ़ना चाहते हैं फ्री में तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबा देना, क्योंकि भाई हम आपको आर्मी का फुल कोर्स देते हैं। जैसे कि हम शाम आठ बजे भाई मैथ, मतलब शाम आठ बजे G.K और GENERAL SCIENCE का क्लास देते हैं, और सुबह दस बजे जो होगा मैथ और रीजनिंग का सर क्लास देते हैं। तो एकदम हम कंप्लीट Indian army की तैयारी करवा देते हैं आपको। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इससे बढ़िया मौका आपको कहीं नहीं मिलेगा भाई। आप फौजी बन जाओगे, इसी साल बन जाओगे अगर आप हमसे हर रोज़ फॉलो करते हो हमारे क्वेश्चन को, तो ज़रूर आप फौजी बन जाओगे, क्योंकि हम उस हिसाब से आपको, हमारे एक्सपीरियंस के हिसाब से हम आपको पढ़ाते हैं। तो बेफिक्र रहना, हम आ जाएंगे। कल सुबह दस बजे मैथ का क्लास चलेगा, तो कल शाम आठ बजे जो होगा हमारा G.K और GENERAL SCIENCE का क्लास चलेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबा देना, ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में जल्दी से जल्दी आ जाएगा, ठीक है। उसी टाइम आ जाएगा जब भी हम आपका लाइव क्लास कराएंगे, ठीक है। तो आज हम आपसे विदा लेते हैं। कल सुबह दस बजे मैथ आएगा, उसके बाद रात आठ बजे हम G.K का और GENERAL SCIENCE का क्लास लेंगे, ठीक है।